सभी शिक्षक साथियों को नमस्कार। आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। जैसा कि आप अवगत हैं कि दीक्षा ऐप पर वर्तमान में मॉड्यूल 14 विद्यालयी शिक्षा में नई पहलें का प्रशिक्षण गतिमान है। इस मॉड्यूल में दी गई गतिविधि संख्या पाँच के लिए मैं एक वीडियो पहले ही बना चुका हूँ। यदि आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो स्क्रीन पर प्रदर्शित आई बटन पर क्लिक कर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आज इस वीडियो में मैं इस मॉड्यूल की मुख्य प्रश्नोत्तरी में पूछे गए सभी प्रश्नों के सही उत्तर बताने वाला हूँ, जिससे कि आप अपने उत्तरों की जाँच कर सकें। आइए प्रारंभ करते हैं यह प्रश्नोत्तरी और जानते हैं एक एक कर सभी प्रश्नों के सही उत्तर। साथियों, यदि यह वीडियो उपयोगी हो तो इसे लाइक कर अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए। ऐसे ही उपयोगी वीडियोज का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं बेल आइकन को दबाकर ऑल सेलेक्ट कर लीजिए। वीडियोज के नोटिफिकेशन पाने के लिए आप मेरे व्हाट्सएप, फेसबुक और टेलीग्राम Groups को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइए प्रारंभ करते हैं आज का वीडियो। प्रश्नोत्तरी का पहला प्रश्न है, समग्र शिक्षा एक एकीकृत योजना है जिसमें सरकार की तीन पूर्ववर्ती प्रायोजित योजनाएँ हैं। उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, प्रत्येक विकल्प में तीन योजनाओं के नाम दिए गए हैं। इसका सही उत्तर है सर्व शिक्षा अभियान एसएसए, राष्ट्रीय मध्यम शिक्षा अभियान आरएमएसए और शिक्षक शिक्षा। अगला प्रश्न है, वर्तमान समय में डेटा एकत्र करने के लिए सरकार द्वारा शुरू किया गया ऑनलाइन पोर्टल। उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, Shala Darpan, Union Bank of India शुल्क जमा पोर्टल, दीक्षा ऐप और यूडाइस या शिक्षा के लिए एकीकृत जिला सूचना प्रणाली। इसका सही उत्तर है यूडाइस या शिक्षा के लिए एकीकृत जिला सूचना प्रणाली।
अगला प्रश्न है, नेशनल अचीवमेंट सर्वे की आवश्यकता क्यों है? उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं। बच्चे के ज्ञान का आकलन करने के लिए, शिक्षक के ज्ञान का आकलन करने के लिए, सीखने के परिणामों का आकलन करने के लिए और देश की जनसंख्या का आकलन करने के लिए। इसका सही उत्तर है सीखने के परिणामों का आकलन करने के लिए। अगला प्रश्न है, समग्र शिक्षा किन वर्गों में शामिल है? उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, कक्षा एक से सात तक, कक्षा एक से बारहवीं तक, कक्षा एक से दस तक और पूर्व विद्यालय से बारहवीं तक। इसका सही उत्तर है पूर्व विद्यालय से बारहवीं तक। अगला प्रश्न है, समग्र शिक्षा योजना के मुख्य घटक। इस प्रश्न में छह घटक दिए गए हैं। पूर्व विद्यालयी शिक्षा, समावेशी शिक्षा को बढ़ावा देना, पढ़े भारत बढ़े भारत, आत्मरक्षा प्रशिक्षण, खेलो इंडिया खिले इंडिया और स्वच्छ भारत अभियान। इसमें घटक संख्या एक से पांच तक समग्र शिक्षा योजना के मुख्य घटक हैं, जबकि छठवां घटक स्वच्छ भारत अभियान समग्र शिक्षा योजना का मुख्य घटक नहीं है। इसका सही उत्तर है पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। अगला प्रश्न है, प्रारंभिक स्तर पर राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण या एनएएस किन कक्षाओं में बच्चों की सीखने की उपलब्धि का आकलन करने के लिए किया गया है? उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, कक्षा एक से नौ, दसवीं कक्षा तक, कक्षा तीन, पाँच और आठ और कक्षा तीन से नौ तक। इसका सही उत्तर है कक्षा तीन से नौ तक। अगला प्रश्न है, स्कूल शिक्षा से संबंधित सभी जानकारी प्रदान करने हेतु देश भर के पंद्रह लाख स्कूलों को जोड़ने के लिए शिक्षा मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया पोर्टल। उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, जिज्ञासु पोर्टल, कार्तवीर्य पोर्टल, शगुन पोर्टल और दीक्षा पोर्टल। इसका सही उत्तर है शगुन पोर्टल।
अगला प्रश्न है, राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों में समग्र शिक्षा की कार्यान्वयन संस्था कौन सी है? उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं। राज्य परियोजना निर्देशक का कार्यालय, राज्य का वित्त विभाग, राज्य का खजाना और राज्य कार्यान्वयन समिति। इसका सही उत्तर है राज्य कार्यान्वयन समिति। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन दोपहर का भोजन योजना अर्थात एमडीएमएस का दृष्टिकोण नहीं है? उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं। खाना पकाने की प्रतियोगिता, तिथि भोजन, विद्यालयी पोषण उद्यान और अतिथि भोजन। इसका सही उत्तर है अतिथि भोजन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में समावेशी शिक्षा के इतिहास में एक मील का पत्थर है? उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं। सर्व शिक्षा अभियान 2000, एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय उन्नीस सौ अट्ठानवे, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान 2009 और national means cum merit scholarship 2008। इसका सही उत्तर है सर्व शिक्षा अभियान 2000। सभी प्रश्नों का उत्तर देने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक करना है। साथियों, यदि आपने इसी प्रकार प्रश्नों के उत्तर दिए होंगे तो आपका भी स्कोर 10 आउट ऑफ 10 रहा होगा। आप द्वारा इस प्रश्नोत्तरी में अर्जित किए गए अंक बहुत महत्वपूर्ण हैं। यदि आप अपने अंकों से संतुष्ट नहीं हैं तो आप रीडू या रिप्ले बटन पर क्लिक कर अथवा प्रश्नोत्तरी को ओपन कर सभी प्रश्नों के उत्तर पुनः दे सकते हैं एवं उत्तरों को सबमिट कर अपना स्कोर सुधार सकते हैं। अगले वीडियो तक के लिए आपसे अनुमति चाहता हूं। जय हिंद।